चलिए एक ब्रेकिंग नियूस मिल रही है रुख करेंगे मध्यप्रदेश की राधानी भुपाल का ये भुपाल से बड़ी खबर है अब कहीं भी आपने थूका तो दो सो रुपे आपको जुर्माना देना होगा तो सच्चता को लेकर खुले में धूकने पर नगर निगम वसूलेगा धाई सो रुपे जुर्माना धुले में शौच करते पाए जाने पर पांच सो रुपे जुर्माना वसूला जाएगा सारवजने के स्थानों पर गंदगी फैलाने पर धाइस सो रुपए जुर्माना जो है लगेगा फुले में नहाने, भूकने, शौचकरने, नगर निगम, भुपाल ने ये आदेश जारी कर दिया है तो ये जो आदेश की हम आपको कौपी दिखा रहा है ये वही आदेश है अब जुर्माना तै हो गया है नगर निगम, भुपाल ने ये आदेश निकाला है और इसमें कहीं भी आपने अगर थूका कहीं भी शौच की, कहीं भी नहाया खुले इस्थान पर, सारे जिनक इस्थानों पर तो अब आपको जुर्माना देना होगा इस खबर पर और अधिक बाचित के लिए विशिश समवाद दाता आशीश मंगल सुनी जुड़ चुके हैं अब भोपाल की बारी, यानि का स्वच्चता अभ्यान को लेकर पूरी तरह से नगर निगम सजग हो रहा है और इसलिए ये आदेश निकाला गया है इसलिए नगर निगम बोपाल ने स्वच्चता अभ्यान के तहर ये आदेश निकाला है जिससे बोपाल को स्वच्च रखने में मदद मिल सकेगी और जो आदेश जारी हुआ है उसमें बिल्कुल साफ है कि यदि आपने किसी भी सारजनी किस्तान पर ठूका तो उसके लिए नगर निगम आपसे 20 उपे का चालान लेगी सारजनी के तन पर खुले में मुत्र विसरजन किया या सोच किया या नहाए या बरतंद होए हैं तो उसके लिए भी आपको नगर निगम स्पाट फाइन की विवस्ता करने जा रहा है इसके साथ ही जो गुम्ठी लगाते हैं ठेला लगाते हैं उन तमाम व्यापारियों के लिए नगर निगम ने कहा है कि डस्ट बिंड रखना जरूरी है यहां तक कि नगर निगम ने यह आदेश भी जारी कर दिया है कि यह भी आपके मकान या दुकान में कंस्ट्रक्शन चल रहा है और जो मलबा है वो अलग नहीं रखा निर्मान सामगरी अलग नहीं रखी तो भी फाइन लगाया जाएगा कुल मिलाकर भोपाल को स्वक्ष बनाने के लिए नगर निगम की यह पहले और इसके पहले गुजरात में इस तरह से CCTV केमरे के माध्यम से यह तमाम जो लोकेशन होती है उनको प्रेस करके घर चालन भेजने की क्या काम किया जा रहा है तो मत्रदेश में भोपाल भी अब वो दिन दूर नहीं है जो भोपाल में इस तरह से CCTV लगार भी चालन बेजा जाएगा निश्चित तोर पर शुक्ष्टा अवियान को बलाने के लिए और भोपाल को साफ रखने के लिए यह नगर निगम ने पहल किये बिल्कुल आशिश ये भी बता दिजे कि ये आदेश कफ से लागू हो गया क्या आज से ही लागू हो गया है क्योंकि जो दर्शा का भी जुड़ रहे हैं हमारे साथ उनके लिए भी जानना जरूरी हो जाता है क्योंकि अब उनको थूका तो ढ़ाई सो रुपे देना होंग कि यदि कहीं भी ऐसे मामले देखने को मिलते हैं तो स्कॉर्ट पाइन किया जाएगा बहुत बहुत शुक्री आशिश तमाम जानकारे के लिए तो अब अगर आपने सारजन के स्थानों पर गंदगी फैलाई तो आपकी जेव धीली हो सकती है तुरंत जुर्माना आपसे वसूल लिया जाएगा